हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं उमरता दिखाई दिया कंवर पहाडी की उचाई लगभग 3,000 फिट के करीब उस पहाडी पर अतियंत पुराना वव प्राचिन मंदिर है सुबह से ही हजारों की तादाद में आसपास के दर्जनों ग्रामिड छेत्रों से भक्तों के दुर्गम वग कठिल पकडंडी से परवत पर चड़कर भुरिया बाबा की दुड़ी पर पूजा आर्चना कर दर्शन का लाब उठाया इस मंदिर का रहस्य जानकारों के अनुसार वर्षों पहले एक महात्मा ने यहां गोर तपस्ता की थी तभी से यहां धुड़ी प्रसित है कहा जाता है कि यहां जो मन्नते मांगी जाए वो सभी भुरिया बाबा पुरुन करते हैं आज हजारों की संख्या में भक्तों ने पहाडी पर चड़कर दर्शन का लाब उठाया तथा बाबा से सुखे जीवन की मन्नते मांगी मेले में कई क्विंटल दलियों की लपसी का भोग लगा कर महाप्रशाद वित्रित किया गया जिसमें भक्तों ने प्रशादी का लाब उठाया श्री राम पुराडा ने बताया कि मेले की वैवस्था पूरी रखी गई वहीं भजन संध्या में भजन कलाकार बुरिया बाबा के भजनों को गाकर भक्तों को जुमने पर मजबूर कर दिये वहीं मेले की वैवस्था की पूरी जिम्मेदारे निभाते हुए पुलिस थाना सुमेरपूर सब इंस्पेक्टर सरोज बैरवा, कॉंस्टेबल अशोग कुमार सहिद, पाल्ली चोकी गोपाल सिंग, भोपाल सिंग, भवरलाल चौहान, अमरा राम, पुलिस प्रशाशन द्वारा पुक्ता इंतजाम किया गया मेले में जहां देखे लोग ही लोग, और वाहन नहीं नजर आ रहे थे, वहीं मेलार्थियों के वाहनों की बात करे तो, तकरीबन 3-4 किलोमीटर तक वाहनों की पारकिंग देखने को मिली, जो साय धिया नजारा पहली बार देखने को मिला मेले को लेकर लोगों में काफी उत्साह दिखा, जिसको लेकर बच्चों से लेकर बुड़े तक में जोस देखने को मिला इस पहाड़े की श्रिंखला पर दोनों तरब, पुराड़ा और भारुंदा से चड़ने उतरने की कतारे लगी रहती है सुमेरपूर से जागरुप टीवी की रिपोर्ट